का अर्थ होता है संसार को बंधनकारी जानकर, छोड़कर, कहीं जंगल में जाकर, कहीं एकांत स्थान में भगवान की भक्ति करना। लेकिन हमारी गौड़ीय वैष्णव परंपरा में युक्त वैराग्य, यानी सभी चीजों का उपयोग करते हुए भगवान के साथ अपने संबंध को स्थापित करना। अनासक्तस्य विषयान यथारम उपजुंजते निर्बंधे कृष्ण संबंधे युक्तम वैराग्यम उच्यते। ये वैराग्य की एक ऊंची अवस्था है जहां व्यक्ति विषयों का सेवन करते हुए भी विषयों से निर्लिप्त रहता है। तो थोड़ा समझना मुश्किल होता है कि अरे तो इतना अच्छा कपड़ा पहनते हैं, इतना अच्छी कार में चलते हैं, अच्छा अच्छा भोजन लेते हैं, अच्छे महल में रहते हैं, बोलते हैं वैरागी है। ये किस तरह का वैरागी है? क्योंकि वैराग्य का अर्थ यहाँ पर है विशेष राग। भगवान से विशेष राग होने के कारण ये बाहरी चीजों का उपयोग करते हुए भी उससे निर्लिप्त रहते हैं। निर्लिप्त यानी जैसे घर में कोई काम करने वाली मेड सर्वेंट है तो वो घर में बखूबी सभी अपने कर्तव्यों का निर्वाह करती है, लेकिन उसका अटैचमेंट घर में नहीं रहता। उसका अटैचमेंट जहां काम करती है वहां नहीं होता, उसका अटैचमेंट अपने घर में होता है। तो वैसे ही जो भक्ति के उच्च अवस्था में रहते हैं वही संसार में विषयों का सेवन करते हुए भी विषयों में उनकी बुद्धि फंसी नहीं रहती है। उदाहरण के लिए जैसे दूध मक्खन बनने से पहले यदि वो पानी का संग करे तो क्या होगा, पानी में मिक्स हो जाएगा, वो डिसॉल्व हो जाएगा दूध। लेकिन वही दूध जब मक्खन बन जाता है तो वो पानी में क्या होगा, ऊपर फ्लोट करता है वो। तो वैसे ही भक्ति के कच्ची अवस्था में यदि हम जो एडवांस डिवोटी हैं उनकी नकल करेंगे तो हम पाताल लोक में चले जाएंगे, <laughs> यानी हमारा पतन सुनिश्चित है। लेकिन जो भक्ति के उच्च अवस्था में रहते हैं वो अच्छा खाते हुए, अच्छा हर प्रकार से एक तरह से ऐश्वर्यपूर्ण जीवन यापन करते हुए भी वो इस संसार से अप्रभावित रहते हैं, क्योंकि उनकी चेतना कृष्णमय हो चुकी है, उनकी चेतना कृष्ण में लीन रहती है। तो ऐसे जब भगवान के साथ अपने संबंधों को जानकर हम इस संसार में विषयों का सेवन करते हैं तो ऐसे विषय उसके लिए बंधनकारी नहीं होते हैं। तो जब विषयों की उपस्थिति और विषयों की अनुपस्थिति दोनों ही अवस्थाओं में वो भगवान की भक्ति में डूबा रहता है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि विषय हैं या न है। तो समाज में चूंकि रहता है वो, तो इसलिए समाज में लोगों को आध्यात्मिक मार्ग में प्रशस्त करने के लिए हर प्रकार की सुविधाओं का उपयोग करता है।
तो अनासक्तस्य विषयान यथारम उपजुंजते, अनासक्त ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर इसलिए हमें इमिटेट नहीं करना चाहिए। प्रभुपाद जी ने कहा don't try to imitate your spiritual master, try to follow him. यानी कि आध्यात्मिक व्यक्ति का नकल नहीं करना है, वे क्या कहते हैं उनका अनुसरण करना है, अनुकरण नहीं करना है। ये कैसे कार्य करता है ये सिद्धांत? जैसे प्रहलाद महाराज हैं, युधिष्ठिर महाराज हैं, ध्रुव महाराज हैं, तो ये गृहस्थ भक्त थे, लेकिन गृहस्थ आश्रम में रहते हुए भी ये क्या है, आसक्त नहीं थे। जनक महाराज है। वैसे ही हनुमान जी ने रावण में जाकर, लंका में जाकर उत्पात मचाया, लेकिन उससे रजोगुण से प्रभावित नहीं थे। अर्जुन ने लाखों करोड़ों मर्डर कर दिए, लेकिन कोई मर्डर करने की उसकी मंशा नहीं थी। मन, उसकी कॉन्शियसनेस में कृष्ण बसे हुए थे, कृष्ण की प्रसन्नता के लिए वो कार्य कर रहा था। तो इसलिए हमें युक्त वैराग्य के सिद्धांत को ठीक से समझना चाहिए, लेकिन साथ ही साथ अपनी बद्ध अवस्था का भी हमें स्मरण रखना चाहिए कि कहीं मैं बद्ध अवस्था में युक्त वैराग्य के नाम पर कहीं मैं भोग में ना फंस जाऊं और मेरा कहीं पतन न हो जाए। श्रील प्रभुपाद की जय।